अबी स्टानर्ड इलेवंट सब्जेक्ट फिजिक्स चैप्र नमबर टू के अंदर हमने आगी सिखनी किसे नमबर और एरर देख लिया था लेकिन मैंने उसीव दीन आपको बोला था कि मैंने में एक टॉपिक आपको भी रहने देता हूं वो टॉपिक है कॉंबिनेशन ओफ जो आज हम स्टार्ट करने वाले बरहेबर टॉपिक का लाम है कॉंबिनेशन ओफ एरर मतलब के एरर जो है एक दो तीन एरर एक दुसरे के साथ कंबाइन होगी बरहेबर है तो वह अभी आप देखना है तो याद रखो कॉंबिनेशन ओफ एरर तीन टाइप की है एरर इडि बरहेबर तो याद रखो कि जब एडिशन और सब्ट्रेक्शन एरर होगी तो हमें इस टाइप का अंसर मिलेगा जो हमें मल्टिप्लिकेशन और डिविजन होगी तो हमें इस टाइप का फॉर्मिला यूज़ करना पड़ेगा और एरर इन पावर होगा तो हमें इस टाइप तो इसका पहले रूल है, if two quantities are in addition subtraction, then its absolute error is addition or subtraction of each quantities, मतलब कि जब हमें दो quantities दी हुई हो, मतलब same quantities, तो उसके अंदर addition और subtraction error हमें दी हुई है, तो हमें उसके absolute error find करनी हो, तो हमें उन दो लों का क्या करना पड़ेगा, या तो फिर addition करना पड़ेगा, या तो फिर subtraction करना पड़ेगा, याद रखो इसके एक हींट है, आपको दो quantities same देंगे, या तो फिर दो mass देंगे, या तो फिर दो length देंगे, या तो फिर दो time देंगे, या तो फिर दो resistance देंगे, दो same quantity देंगे, और error जो find करनी है वो भी उसी quantity के अंदर find करनी होगी याद रखिए आपको दो same quantity देंगे मनलब M1 and M2 और find error in M L1 and L2 find error in L मतलब दो same quantity देंगे और error जो find करनी है वो भी उसी quantity के अंदर देंगे बराबर है तो याद रखो कि इसकी hint क्या है मैंने लिखिए if two quantities are same and also find the error in same quantity मतलब कि हमें दो same quantity देंगे और error जो find करनी है वो भी उसी quantity के अंदर find करनी है तब जाके हमें ये formula यूज़ करना है इसका formula ये है हमें question always इस time के देंगे last वाला जो है वो delta होगा delta मतलब कि उसका absolute error बराबर है वो होगा और आगे वाला जो होगा वो हमारा original जो value होगी वो होगी बराबर है तो याद रखो addition subtraction में करना क्या है कि आपको दो same quantity देंगे same quantity के अंदर आपको जो error find करनी है वो भी उसी quantity के अंदर find करनी है इसलिए आपको ये addition subtraction करनी होगी बराबर है तो हम स्टार्ट करते है एक सम देखो क्या बुला है हमें the two resistance r1 and r2 हमें r1 दिया हुआ है r1 is equal to 100 plus or minus 3 ohm and r2 दिया हुआ है हमें 300 plus or minus 4 ohm ऐसा दिया हुआ है are connected in series दोनों series में connected है दें find absolute and percentage error in resistance absolute error मतलब delta r find करना है percentage error मतलब delta r by r find करना है in 200% याद रखो हमें दिया भी resistance है और find भी resistance में ही कर दिया है हो गया है query complete कि भाई हमें दो same quantity देंगे और हमें error जो find करनी है वो भी उसी quantity के अंदर हमें find कर दिया है that means कि हमें addition subtraction method method यूज कर दिया आपको particular बताएंगे नहीं कि आपको यही method addition subtraction या multiplication division या पावर वाली method यूज कर दिये आपको यह हींट याद रखनी पड़ेगी कि भाई मुझे दो same quantity दी है और error मुझे उसी quantity में find कर देंगे that means कि we are using addition subtraction method okay so now start हमें find करना है r plus or minus delta r is equal to formula क्या होगा r1 plus or minus delta r1 plus r2 plus or minus delta r2 याद रखो कि आपको जब तक बोला लो हो कि मैं minus करो तब तक हमें plus ही करदा है r1 दिया हुआ है मुझे 100 plus or minus 3 ohm plus 300 plus or minus 4 ohm बराबर यहाँ पे 100 plus 300 होगा 400 plus or minus 4 plus 3 होगा 7 ohm हो गया therefore absolute error delta r is equal to मुझे कितना मिना 7 ohm याद रखो पीछे वाला always क्या होता है absolute error होता है अभी मुझे क्या find करना है percentage error delta r by r into 100 percent find करना है तो delta r कितना मिला मुझे 7 r कितना मिला मुझे 400 बराबर 100 plus 3 into 100 तो 7 divide by 400 हमारा यह 0.175 0.175 into 100 multiply by 100 करोंगा तो आएगा हमारा 1.75 percentage यह हमारा answer होगे याद रखो आपको absolute error जो है वो लास्ट में मिल जाएगी वो always हम सब में absolute होता है delta मतलब पईशे वाला और आगे वाला मतलब और इंदल वैल्यू देखो r plus delta r और मतलब पहले वाला r और दूसरे वाला delta r 1 पहले वाला r दूसरे वाले delta r तो यह होगा याद रखो दो same quantity देंगे और आपको जो answer find करना है वो भी same ही करना है अभी एक दूसरा sum देखते है देखो आपको दिया हुआ है m1 10 plus or minus 2 kg दूसरे m2 दिया हुआ है 15 plus or minus 3 kg delta m और delta m by m find करना है तो delta m m plus or minus delta m मतलब क्या होगा m1 plus or minus delta m1 m2 plus or minus delta m2 m1 है 10 plus or minus 2 kg m2 है 15 plus or minus 3 kg 10 और 15 25 होता है 2 और 3 5 होता है तो पीछे वाले absolute error मुझे delta m 5 kg मिल गया अब मुझे find करना है percentage error तो delta m by m into 100% तो जो क्या है 5 divided by 25 into 100 तो 5 divided by 25 गा 0.2 multiply by 100 मतलब 20% तो वैसे हमें आपको extra sums देता हूँ बनावर वो extra sums आपको करने है मैंना आज आपको कराया परसल एरर एडिसन सब्रेक्शन बनावर दो same content देंगे और एरर भी हमें उसी में find करना होगा तो आदमें आपको extra sum देता हूँ तो वह आपको करने होगा तो आपको करने हूँ